Hello students and welcome to this new lecture where we will see the continuation part of our chapter number 17. हम last time efforts to reduce unemployment देख रहे थे और उसमें पॉइंट नंबर फोर तक हमने कंप्लीट कर दिया था। So we'll go on with point number five. देखो भाई, पॉइंट नंबर फाइव में हमने क्या एफर्ट्स किए हैं अनएम्प्लॉयमेंट को रिड्यूस करने के लिए, अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने के लिए, उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने के लिए और या तो फिर जो जवान लोग हैं, ठीक है, उनमें अनएम्प्लॉयमेंट कम करने के लिए ऐसी स्किल्स डेवलप होनी चाहिए या ऐसे एम्प्लॉयमेंट उनको प्रोवाइड की जानी चाहिए वो उनके क्वालिफिकेशन के मुताबिक हो, ठीक है, जो उनके क्वालिफिकेशन के मुताबिक हो। इसका मतलब कि अगर कोई इंसान पढ़ा हुआ है, ठीक है, तो उसके ऐसे एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड किया जाना चाहिए अकॉर्डिंग टू क्वालिफिकेशन, ठीक है। एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड हैं तो क्वालिफिकेशन के मुताबिक उनको एम्प्लॉयमेंट मिलना चाहिए, स्किल डेवलप होनी चाहिए। Such type of business oriented और technical education policy should be adopted which produce skill artisans. तो भाई ऐसे बिजनेस ओरिएंटेड और टेक्निकल एजुकेशन पॉलिसी बनानी चाहिए जिसमें टेक्निकल एजुकेशन आपको दिया जाता है, प्रैक्टिकल एजुकेशन आपको दिया जाता है, जिससे इंसान स्किलफुल होगा, ठीक है। ऐसे स्कूल और कॉलेजेस के अंदर करिकुलम डेवलप होने चाहिए जो लोकल इंडस्ट्रीज को, जो इंसान की जरूरत है, है लोकल इंडस्ट्रीज को जैसे इंसान की जरूरत है कि भाई इसको ये आना चाहिए, उसको वो आना चाहिए, तो वो करिकुलम के अंदर डेवलप होना चाहिए, स्कूल और कॉलेजेस के अंदर डालना चाहिए हमको। और एक बात, <clears throat> ऐसे एफर्ट्स जो हैं कि भाई ये यूथ लोगों को स्पेशल एजुकेशन, स्पेशल ट्रेनिंग दी जाए, स्पेशल स्किल्स डेवलप किए जाए, तो उसके साथ साथ प्रोडक्शन का क्वालिटी भी बढ़ेगा, है जो लोकल इंडस्ट्रीज जिनको वो इंसान की जरूरत है वो बहुत ही प्रॉपरली काम करेंगे, प्रोडक्शन बढ़ेगा, एम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा और इनकम भी बढ़ेगा। तो ये जो है वो इम्प्रूवमेंट ओवरऑल होगा लिविंग स्टैंडर्ड में। तो उनको दिया, उनको पता चलना चाहिए कि भाई उनको एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। पॉइंट नंबर सिक्स के बारे में बात करें तो भाई लेबर मिनिस्ट्री जो है इंडियन गवर्नमेंट की, हमारे इंडियन गवर्नमेंट की और स्टेट गवर्नमेंट की जो लेबर मिनिस्ट्री है, जो लेबर का सारा ध्यान रखती है, ठीक है, उन्होंने ऐसे प्रोग्राम जैसे make in India, skill India, digital India, ये सारे प्रोग्राम्स उन्होंने लागू किए हैं जिससे नॉलेज, अंडरस्टैंडिंग और एंथुजियाज्म बढ़े, ठीक है, और वर्किंग कैपेसिटी बढ़े लोगों की, इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो। इस, इसके लिए एजुकेशन, एजुकेशनल ट्रेनिंग प्रोग्राम शुरू किए गए हैं जिससे स्किल्स डेवलप हो सके। <clears throat> कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज जिसमें टेक्निकल एजुकेशन दिया जाता है, ठीक है, वो पूरे नेशन के अंदर एस्टेब्लिश हुआ है। ये लोग जो हैं वो educational facility as per vocational curriculum develop कर रहे हैं। वोकेशनल मतलब प्रैक्टिकल करिकुलम डेवलप कर रहे हैं और मॉडर्न टेक्नोलॉजी का यूज करके उनको बढ़िया चीजें जो आज इंप्लीमेंट हो रही हैं, जो आज जरूरत है, वो सिखा रहे हैं। भाई एम्प्लॉयमेंट की जो रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल करने के लिए मेहनत की जा रही है, ठीक है, और स्कूल और कॉलेजेस में टेक्निकल एजुकेशन शुरू किया जा रहा है।
नए एजुकेशन पॉलिसी के मुताबिक ये कंपलसरी हो गया है, तो ये एक बढ़िया बात है। हायर इंस्टीट्यूशन जैसे आईआईटी और आईआईएम ये हमारे स्टेट के most of the most of the states के अंदर एस्टेब्लिश हो चुकी हैं। Okay, point number seven, government जो है उसने नए एरियाज ऑफ एम्प्लॉयमेंट को ओपन किया है। नए एरियाज ऑफ एम्प्लॉयमेंट मतलब नई नौकरियाँ जनरेट करी हैं मैन पावर का प्लानिंग करने के लिए। जो इंसान यहाँ पे नौकरी के बिना घूम रहे हैं, पड़े हुए हैं, आता है उनको, वो लोगों के लिए एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज जनरेट कर, जनरेट करने के लिए नए नए एरियाज खोल के रखे हैं। कैसे एरियाज? कंप्यूटर टेक्नोलॉजी, 20 साल पहले कंप्यूटर टेक्नोलॉजी बहुत ही छोटा था, नहीं था ऐसा ही बोल सकते हैं हम, लेकिन कंप्यूटर टेक्नोलॉजी आज बहुत ही बड़ा हो गया है, ठीक है। Information technology, pharmaceutical, business management, packing and processing, outsourcing, marketing, catering, event management, office management, hotel management, share stock marketing, ये सारी जो चीजें हैं, ये, ये सारे जो फील्ड हैं, ठीक है, उसके अंदर नई नई अपॉर्चुनिटीज जनरेट हुई हैं लोगों के लिए। तो नया करिकुलम डेवलप हुआ है यूनिवर्सिटीज के अंदर ये लोकल रिक्वायरमेंट को फुलफिल करने के लिए। एजुकेशन के करिकुलम के मुताबिक ट्रेनिंग और टीचिंग चेंज हो गया है, ठीक है। जो फ्यूचर में आपको जॉब चाहिए उसके मुताबिक ट्रेनिंग दी जाती है, फ्यूचर में आपको जो जॉब चाहिए उसके मुताबिक टीचिंग दी जाती है। एजुकेशन लेने के बाद शॉर्ट टर्म डिप्लोमा कोर्सेज होते हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज होते हैं, जिससे आप अपने, अपनी जो स्किल्स हैं वो पा सकते हैं, जैसे spinning, weaving, tanning, plumbing, radio, TV, fridge, mobile, AC repairing, ये सारी चीज़ों के छोटे-छोटे कोर्स होते हैं, ठीक है, जो आप करके एम्प्लॉयमेंट पा सकते हैं। Automobile, electronics, computer science, genetic science, aerospace, robot, ये सारे फील्ड के अंदर एक रिवॉल्यूशन आया है, एक नई नई चीजें आ रही हैं, ठीक है। तो नए नए कोर्सेज भी शुरू हुए हैं जिससे लोग स्किलफुल हो सके, स्किलफुल इंजीनियर्स बन सके, स्किलफुल टेक्नीशियंस बन सके। देखो भाई, लेस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देने का ये जो काम है वो स्टार्टअप इंडिया के अंदर किया जाता है नए बिजनेस को प्रमोट करने के लिए। लोकल इंडस्ट्रीज और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट दोनों एक साथ काम करे तो बढ़िया हो जाएगा। लोकल इंडस्ट्रीज को जो इंसान की जरूरत है, कैसे इंसान की जरूरत है, कौन सा क्वालिफिकेशन होना चाहिए, क्या आना चाहिए उसको, और ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स क्या सिखा रहे हैं, अगर ये दोनों मिक्स हो जाए, ये दोनों कोऑपरेट करे एक दूसरे के साथ तो बढ़िया काम हो जाएगा। तो लोकल रिक्वायरमेंट जो है वो फुलफिल हो जाएगा और लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलेगी। हाँ, गवर्नमेंट की इकोनॉमिक हेल्प भी मिलेगी उनको।
तो इस पर्पज से एक प्रॉपर स्ट्रॉन्ग स्ट्रक्चर बनाना जाना चाहिए एजुकेशनल कोर्सेज का, और एजुकेशनल एक्सपेंसेस कम होने चाहिए, एडमिशंस इजी होने चाहिए। चलिए point number eight, it is necessary that new business industry should be set up for industrial growth and generating of new employment opportunities. भाई बहुत जरूरी है नए बिजनेस इंडस्ट्री को जनरेट करना, डेवलप करना, जिससे इंडस्ट्रियल ग्रोथ बढ़े और नई अपॉर्चुनिटीज लोगों को मिले नौकरी की। इन्वेस्टमेंट करना चाहिए along with development of skill, skill भी डेवलप होना चाहिए, साथ साथ में इन्वेस्टमेंट भी ऐसी चीजों में किया जाना चाहिए जिसमें यूथ काम करना चाहते हैं। अपॉर्चुनिटीज प्रोवाइड करने के लिए सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की गवर्नमेंट ने कई सारे प्लान्स लागू किए हैं जिसमें कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे छोटे-छोटे इन्वेस्टमेंट्स अगर करने के लिए कुछ फाइनेंशियल हेल्प चाहिए तो गवर्नमेंट देती है। कुछ इम्प्लीमेंट्स परचेज करने हैं, कुछ इक्विपमेंट्स परचेज करने हैं, रॉ मटेरियल परचेज करना है, ऑफिस फर्नीचर शुरुआत में परचेज करना है, तो ये सारी चीज़ों के लिए गवर्नमेंट जो है वो कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन देती है। एफर्ट जो है वो टेक्निकल और कॉमर्शियल नॉलेज को बढ़ाने के लिए, मैनेजरियल स्किल्स को बढ़ाने के लिए दी जाती हैं, हेल्प भी दी जाती हैं। बैंक्स की मदद से इकोनॉमिक हेल्प दी जाती है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट्स को, जिससे थोड़ा इजी हो जाता है लोन लेना, ठीक है। लोकल बिजनेसमैन और वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन कम रेट ऑफ इंटरेस्ट पे पैसे लेके आगे बढ़ा सकते हैं अपना बिजनेस, अपनी ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। वुमन को भी प्रोवाइड की जाती है भाई ये सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की, ये जो आ, उनको हाउस होल्ड इंडस्ट्रीज डेवलप करना है, सेटअप करना है, तो उनको लोन दी जाती है। तो ट्रेडिशनल बिजनेस से बाहर आने के लिए नए फर्म, नए फर्म को चालू करने के लिए फैमिली मेंबर्स को भी ये सपोर्ट दिया जाता है और नए बिजनेस, नए इंडस्ट्रियल सेक्टर के अंदर वो अपना होराइजन जो है वो बढ़ा सके, अपनी रीच जो है वो बढ़ा सके। Point number nine, employment exchange centres. वो क्या होता है बेटा employment exchange centres? Employment exchange centres ऐसे सेंटर्स होते हैं जहां पे जिनके पास नौकरी नहीं होती है वो वहां पे अपना नाम रजिस्टर करवाते हैं और जिनको इंसान की जरूरत है, जिनको पर्सन की जरूरत है, ठीक है, एम्प्लॉई की जरूरत है, तो वो वहां पे नाम रजिस्टर करवाते हैं, क्वालिफिकेशन लिखवाते हैं। और ये दोनों के बीच में एक चेन का काम करती है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेंटर, ये दोनों को मिलाती हैं। तो भाई ओके, ओनर्स जो एम्प्लॉयमेंट के लिए ढूंढ रहे हैं, लेबरर्स को ढूंढ रहे हैं, वर्कर्स को ढूंढ रहे हैं, एजुके-, एजुकेटेड पीपल को ढूंढ रहे हैं, अनस्किल्ड लेबर को ढूंढ रहे हैं, वो वहां से उनको मिल सकता है। ये ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बढ़िया इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करती है और एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट का रजिस्ट्रेशन भी करती है। ऐसे जगहों पे, कौन सी जगहों पे उनको काम करना है, कौन सी जगह पे वो रहते हैं, वो सारी इन्फॉर्मेशन उनको दी देनी पड़ती है वहाँ पे।
वो गाइडेंस भी देते हैं कि कौन सा करियर आपको लेना चाहिए। ऐसे सेंटर्स हमको प्रॉपर मैगजीन के थ्रू, जैसा नाम है रोजगार कारकिर्दी, रोजगार कारकिर्दी, ये जो मैगजीन है उसमें इंफॉर्मेशन देते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट सर्विसेज देते हैं करियर सेंटर के अंदर, और हेल्पलाइन नंबर है उनका। ये जो फ़ोन नंबर है one eight double zero four two five one five one four, उस पर लोगों को इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन दी जाती है स्किल प्रोग्राम के मुताबिक। स्किल प्रोग्राम के लिए एम्प्लॉयमेंट फेयर हो रहा है उसकी इंफॉर्मेशन दी जाती है। 2015 तक 947 एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेंटर्स हो चुके हैं हमारे कंट्री के अंदर। 2013 तक four four hundred and sixty eight point twenty three lakh unemployed ने रजिस्टर करवाया है। जहां पे गुजरात की हम बात करें तो 8.30 लाख अनएम्प्लॉयड लोगों ने उनका नाम रजिस्टर करवाया है। तो मतलब 8.30 लाख लोग 2013 में अनएम्प्लॉयड रह चुके होंगे जिन्होंने अपना नाम एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज सेंटर में रजिस्टर करवाया है। ओके भाई, अब हम बात करते हैं वर्ल्ड लेबर मार्केट की। अब ये वर्ल्ड लेबर मार्केट होता क्या है, नाम से ही पता चलेगा। वर्ल्ड मतलब पूरी दुनिया, लेबर मतलब जो मजदूर होते हैं, जो काम करने वाले लोग होते हैं। लेबर मतलब खाली मजदूर नहीं होते, लेबर मतलब जो भी काम कर रहे हैं, नौकरी कर रहे हैं, वो सारे लेबर के अंदर आते हैं। ठीक है, तो इसका पूरे दुनिया के अंदर जो मार्केट उसके बारे में बात कर रहे हैं हम। देखो, जब अलग-अलग नेशंस के बीच में एक्सचेंज ऑफ लेबर होता है, exchange of employee, exchange of person होता है, काम करने के लिए बाहर जाते हैं, हैं लोग काम करने के लिए बाहर जाते हैं, अमेरिका जाते हैं, ऑस्ट्रेलिया जाते हैं, कनाडा जाते हैं, तो ये माना जाता है वर्ल्ड लेबर मार्केट। जब लेबरर्स एक कंट्री से दूसरे कंट्री माइग्रेट करते हैं एम्प्लॉयमेंट के लिए, बिजनेस के लिए, ट्रेनिंग के लिए या हायर एजुकेशन पाने के लिए, तो इसको बोला जाता है इंटरनेशनल लेवल पे मूवमेंट ऑफ लेबर। देखो, हर एक कंट्री ये चीज महसूस करता है कि भाई जो ब्रेन पावर है, जो बुद्धि है, ठीक है, जिस इंसान में, उसका वर्कआउट हो जाता है। वर्कआउट का मतलब जैसे इंडिया के अंदर बहुत बढ़िया बढ़िया लोग हैं, ठीक है, वो अब अमेरिका की कंपनी में लग जा रहे हैं, अमेरिका चले जा रहे हैं, तो ये जो ब्रेन पावर है ये इंसान का, जो इंडिया में कुछ कर सकता था, वो अब अमेरिका में जाके करेगा, ठीक है, तो ये वर्कआउट बोला जाता है, workout of brain power. Educational knowledge के लिए, हायर टेक्निकल नॉलेज के लिए, स्किल डेवलपमेंट करने के लिए, ज्यादा पैसे कमाने के लिए, ज्यादा फैसिलिटी पाने के लिए, अच्छी जॉब पाने के लिए, इंटरनेशनल लेवल पे इसको ब्रेन ड्रेन बोला जाता है। ब्रेन ड्रेन मतलब हमारे यहाँ का जो मैन पावर है, हमारे यहाँ की जो बुद्धि है, हमारे यहाँ के जो इंसान है, वो दूसरे कंट्री में जाके उनको फायदा करवाएंगे। ये एक बुरा पॉइंट है, माइनस पॉइंट है, नेगेटिव पॉइंट है, क्योंकि हमारे कंट्री में रह के वो इंसान कर सकता था अगर उसको करना चाहिए, लेकिन बेटर अपॉर्चुनिटी, बेटर फैसिलिटी, ज्यादा इनकम वो लोग दे रहे हैं, तो ऑब्वियसली वो लोग तो वहीं जाएंगे। मैं भी अगर ऐसा हो तो मैं भी वहां पे। इसकी वजह से क्या होता है बेटा, हमारे कंट्री के अंदर मैन पावर जो होता है वो थोड़ा कम हो जाता है।
सोशल स्टेटस के बढ़ने से कंट्री वाइज मोबिलिटी जो है वो पॉपुलर हो गई है। सोशल स्टेटस बढ़ा है, लोग लिविंग स्टैंडर्ड बढ़े हैं लोग के, ठीक है। तो हर एक कंट्री वाइज मोबिलिटी, मोबिलिटी मतलब एक कंट्री से दूसरे कंट्री जाना बहुत पॉपुलर हो गया है। अब अगर बाहर पढ़ने जाना है तो पॉपुलर है, बाहर काम करने की जगह तो बहुत पॉपुलर है, दूसरे कंट्री में जाना है काम करने के लिए, ज्यादा पैसे कमाने के लिए तो पॉपुलर हो चुका है ये चीज। As a result of migration to other countries or due to permanent settlement of intelligent and talented people who have spent a lot of money on them, facing a great flow of personalities having talent and intelligence, technical knowledge and scientific attitude. तो माइग्रेशन होने की वजह से या तो इंटेलिजेंट और टैलेंटेड पीपल के परमानेंट सेटलमेंट वहां पे होने से, जिसने बहुत पैसे कमाए हैं, हैं बहुत पैसे खर्च भी किए हैं, तो एक बहुत ही अच्छी पर्सनालिटी जैसे टैलेंट है, इंटेलिजेंस है, ये सारे लोग जिसके पास बढ़िया टेक्नोलॉजी, टेक्निकल नॉलेज है, साइंटिफिक एटीट्यूड है, तो ये लोग जो बाहर चले जा रहे हैं, इससे एक अलग ही कंडीशन खड़ी हो रही है हमारे कंट्री के अंदर या कई सारे कंट्रीज के अंदर। ग्लोबलाइजेशन और लिबरलाइजेशन की वजह से भी एक नई सिचुएशन खड़ी हुई है। प्रेजेंट के समय में जिसके पास नॉलेज है, जिसके पास स्किल है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में, कम्युनिकेशन में, टेक्नोलॉजी, बायोटेक्नोलॉजी, कंप्यूटर, मेडिकल, ये सारी चीजों में जो स्किल है लोगों के पास, ठीक है, उसकी डिमांड बढ़ गई है। कई सारे कंट्रीज हैं ऐसे स्पेशल क्वालिफिकेशन होने वाले लोगों को, ऐसे स्पेशल स्किल्स होने वाले लोगों को, एक्सपर्ट लेबर को या एक्सपर्ट को वो लोग हायर कर लेते हैं, ठीक है, वो अपने आप ले लेते हैं उनके अंदर। वो लोग टैक्टिक और प्रैक्टिसेस, अट्रैक्टिव पैकेज देते हैं उनको, अट्रैक्टिव सैलरी देते हैं और खींच लेते हैं। इंडस्ट्रियल फर्म्स जो होते हैं वो अपने एम्प्लॉयज को फॉरेन कंट्रीज में भेजते हैं क्वालिफिकेशन या नॉलेज पाने के लिए, स्किल पाने के लिए कि वो कंपटीशन को सर्वाइव कर सकते हैं। देखो ऐसा होता है, बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज, बड़ी-बड़ी फैक्ट्रीज, बड़ी-बड़ी ऑर्गेनाइजेशन जो होती हैं वो अपने एम्प्लॉयज को भेजती हैं दूसरे कंट्रीज में सीखने के लिए, ठीक है, लर्न करने के लिए कि कैसे वो लोग ऑपरेट कर रहे हैं। तो यहाँ पे भी वो ऐसे ही तरीकों से ऑपरेट कर सके, कंपटीशन को सर्वाइव कर सके। This is a part of international migration, इसको हम इंटरनेशनल माइग्रेशन बोलते हैं। अब वही कंट्री फॉरेन एक्सचेंज रिसीव करती है as a part of income due to migration of people to foreign countries for job. अगर जॉब्स के लिए लोग माइग्रेट होते हैं तो हम जो कंट्री है उसको फॉरेन एक्सचेंज मिलता है, ठीक है। अब ये फ्लो ऑफ फॉरेन मनी जो है वो हमारी कंट्री में एक प्रॉब्लम बन गया है फॉरेन एक्सचेंज का, जो सॉल्व हो चुका है कुछ एक्सटेंट तक, मतलब अभी भी वो प्रॉब्लम है फॉरेन एक्सचेंज का। ओके, चलिए यहाँ पे खत्म होता है हमारा ये चैप्टर और बात करते हैं कुछ क्वेश्चन आंसर्स की।
ओके, भाई आपके स्क्रीन के ऊपर आ गए वही चैप्टर नंबर 17 के क्वेश्चन आंसर्स और लेट अस सी चलिए ये सबसे पहले सारे क्वेश्चंस हैं और यहाँ पे है आंसर्स हमारे पास। ओके, चलिए first one which state in India has highest rate of poverty Chhattisgarh ठीक है? Which state in India has highest rate of poverty Chhattisgarh. What was the rate of poverty in India in 2011-12? 26.93 करोड़। ठीक है 2011-12 में रेट ऑफ़ पॉवर्टी क्या था? 26.93 करोड़। कौन सी scheme which scheme has been started to connect women empowerment skill development training self employment and market कौन सी स्कीम शुरू की गई है? मिशन मंगलम योजना। वुमेन एम्पावरमेंट के लिए स्किल डेवलपमेंट के लिए वुमन का मिशन मंगलम योजना शुरू की गई है। In which Indian state the rate of unemployment is highest Kerala. Okay unemployment का रेट सबसे highest Kerala. Which act was implemented under the Food Security Act Maa Annapurna Yojana. ठीक है, कौन सा एक्ट फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत शुरू किया गया है माँ Annapurna Yojana? Which scheme encourages unemployed youth with new ideas to become entrepreneur? Make in India. Okay, Make in India. For elimination of unemployment, which government organization helps employer? Employment Exchange Center. Unemployment को एलिमिनेट करने के लिए कौन सी गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन एम्प्लॉयर को हेल्प करती है? Employment exchange centre. Who is helped under Shri Vajpayee bankable Yojana? Trained unemployed. ठीक है, उनको वाजपेयी बैंकेबल योजना के अंतर्गत हेल्प दी जाती है। सेक्शन बी रिलेटिव पॉवर्टी और एब्सोल्यूट पॉवर्टी के बारे में आपको लिखना है। यहाँ पे ईच कैरीज टू मार्क्स हैं, वैसे तो थ्री मार्क्स लिखा हुआ है। Section C four marks, section C four marks और बस यही है। चलिए बात करते हैं हम फ़र्स्ट क्वेश्चन की, relative and absolute poverty. Section B में वैसे तो टू मार्क के क्वेश्चन होते हैं, एक बार देख लेते हैं हम। यस नहीं, बड़े ही क्वेश्चन है हमारे पास। ठीक है, टेक्स्ट बुक में ही बड़े क्वेश्चंस हैं तो उसके ही बारे में हम बात करेंगे। ओए okay, relative poverty and absolute poverty. Relative poverty क्या होता है भाई? If any group stays with lower income compare to other social group is called relative poverty. तो कोई भी ग्रुप अगर लोअर इनकम के ग्रुप के साथ कंपेयर किया जाता है तो उसको हम रिलेटिव पॉवर्टी बोलते हैं। जो लो लोअर इनकम वाले ग्रुप होते हैं उनको रिलेटिव पॉवर्टी बोलते हैं। एग्जाम्पल भी दिया है हमको, three person have varied income as mentioned below.
ए का फिफ्टी थाउजेंड है, बी का ट्वेंटी फाइव थाउजेंड है, सी का टेन थाउजेंड है। Compare to B, C holds less income, so C is relatively poor. B के साथ हम सी को कंपैरिजन करें तो सी दस हजार है, बी पच्चीस हजार है, तो इसको रिलेटिव पुअर बोला जाता है। Whereas A holds more income, so A is relatively rich. A के पास ज्यादा इनकम है तो रिलेटिवली रिच माने जाते हैं। अगर हम बी और सी को कंपेयर करें ए के साथ तो बी और सी दोनों रिलेटिव पुअर है। अच्छा, दो दो एक पॉइंट एडिशनल दिया गया हमको, देखो, if standard of criterion gets changed then the form of relative poverty also gets changed as it is based on the comparison of income of two persons. ठीक है, अगर स्टैंडर्ड चेंज हो जाता है तो रिलेटिव पॉवर्टी का ये जो कॉन्सेप्ट है वो भी चेंज हो जाता है जब आप कंपैरिजन कर रहे होते हैं। एब्सोल्यूट पॉवर्टी की हम बात करें, the condition in which people are unable to fulfil their basic needs like education, food, shelter, clothing is called absolute poverty. भाई ऐसी कंडीशन जहाँ पे लोग अपनी बेसिक नीड्स को भी फुलफिल नहीं कर पाते हैं, जैसे एजुकेशन है, फूड है, शेल्टर है, क्लोथिंग है, ये सारी चीजों को भी फुलफिल नहीं कर पाते हैं, इसको हम बोलते हैं एब्सोल्यूट पॉवर्टी। अच्छा, ये इंपॉर्टेंट है भाई, ओ इंपॉर्टेंट है, सुनिए ध्यान से। एग्रो बिजनेस पॉलिसी, भाई ये एग्रो बिजनेस पॉलिसी जो है वो क्या है? This policy aims to elevate poverty but installing food processing units where estimated 10 lakh people will be employed. ये पॉलिसी जो है वो पॉवर्टी को खत्म करने के लिए, कम करने के लिए बनाई गई है, जहां पे फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स बनाए जाएंगे। फूड प्रोसेसिंग यूनिट्स बनाए जाएंगे, इसका मतलब कि भाई ऐसे यूनिट्स बनाए जाएंगे, ऐसी फैक्ट्रीज बनाई जाएंगी जिसके अंदर फूड का प्रोसेसिंग होता है, ठीक है, और वहां पे 10 लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया जाएगा। It enables the export of processed food and reduce the level of poverty. तो प्रोसेस फूड का एक्सपोर्ट करेंगे, हैं, ज्यादा बनाएंगे तो एक्सपोर्ट भी करेंगे और पॉवर्टी का लेवल रिड्यूस करेंगे। ई नाम प्रोजेक्ट, भाई ये जो प्रोजेक्ट है वो पॉवर्टी का लेवल कम करने के लिए बनाया गया है। नेशनल एग्रो मार्केट इसके अंदर डेवलप किया गया है, नेशनल एग्रो मार्केट ऑनलाइन, ठीक है, ऑनलाइन डेवलप किया गया है ई नाम। Farmers are offer online option for trading their crop anywhere. Farmer को ऑनलाइन ट्रेडिंग का ये ऑप्शन दिया जाता है जहां पे कहीं पे भी बैठ के वो ट्रेडिंग कर सकते हैं। Traders can buy it from anywhere, traders भी कहीं से भी खरीद सकते हैं। This project nullifies the adverse impact of brokers and arbitrators. Moreover, it increases the level of competition which benefits the farmers. भाई ये प्रोजेक्ट जो है वो ब्रोकर्स और आर्बिट्रे आर्बिट्रेटर्स मतलब बीच वाले लोग जो कमीशन खाते हैं, ठीक है, उनके एडवर्स इंपैक्ट को नलिफाई करता है, जीरो करता है।
मोर ओवर वो कंपटीशन बढ़ाता है जिससे फार्मर्स को हेल्प मिलेगी, उनको ज्यादा पैसे मिलेंगे। चलिए very good. Number 11, industrial unemployment क्या होता है? अगर इंसान, अगर लोग, if people remain unemployed for short term और long term because of industrial changes is called industrial unemployment. तो जब लोग अनएम्प्लॉयड रहते हैं शॉर्ट टर्म या लॉन्ग टर्म के लिए, इंडस्ट्रियल चेंजेस के लिए, इंडस्ट्रियल चेंजेस के कारण से, ओके, तो इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट उनको बोला जाता है। इंडस्ट्रियल चेंजेस मतलब कई सारे चेंजेस आते हैं बेटा इंडस्ट्री के अंदर, हैं, तो उसके मुताबिक अगर कोई इंसान अनएम्प्लॉयड हो जाता है तो उसको इंडस्ट्रियल अनएम्प्लॉयमेंट बोलते हैं। चलिए, रीजंस फॉर अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट के कारण क्या है? फॉलोइंग आर द कारण। पॉपुलेशन एक्सप्लोजन सबसे पहले तो है भड़ाका होना पॉपुलेशन का, मतलब भड़ाका मतलब एक्सप्लोजन, एक्सप्लोजन का मतलब पॉपुलेशन बहुत जल्दी बढ़ जाना, ठीक है। Lack of technical knowledge, technical knowledge ना होना, ये भी एक कारण है अनएम्प्लॉयमेंट का, ठीक है। खाली थियोरेटिकल नॉलेज होना, थियोरेटिकल नॉलेज मतलब बुकिश नॉलेज होना, बाकी तो कोई नॉलेज ना होना, ओके। और एम्प्लॉयमेंट फैसिलिटी का ना क्रिएट कर पाना, फेल हो जाना एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज को क्रिएट करने में, ठीक है, ये हमारे अनएम्प्लॉयमेंट का सबसे बड़े कारण है। दूसरी बात, फार्मर की हम बात करें, लैक ऑफ इरिगेशन, भाई इरिगेशन फैसिलिटीज नहीं है तो 5-6 महीने ऐसे ही बैठे रहेंगे, दूसरा कोई काम नहीं है उनके पास, काम आता नहीं है दूसरा उनके पास, या उनको, अ, आता नहीं है, आता नहीं मतलब उनको करना नहीं आता है, ये भी एक कारण है अनएम्प्लॉयमेंट का। कॉटेज इंडस्ट्रीज और स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज डेवलप नहीं हो रहे हैं जितने होने चाहिए, तो उनकी कंडीशन पुअर है। यूनाइटेड फैमिलीज सब इकट्ठा रहते हैं, तो जो इंसान अंदर वैसे ही बैठा हुआ है वो अनएम्प्लॉयड हो जाएगा। और पुराने जमाने का एम्प्लॉयमेंट जैसे फैमिली बिजनेस में घुस जाना, तो ये एक चीज है जो वैसे ही अनएम-, डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयड होते हैं, ठीक है, वो बैठे तो हैं लेकिन वो कुछ प्रोड्यूसिव काम, प्रोडक्टिव काम नहीं कर पाते हैं। Faulty labour management, proper labour management ना होना, स्किल बेस्ड एजुकेशन का ना होना है, स्किल्स की जरूरत है लेकिन आता नहीं है तो क्या करेंगे, अनएम्प्लॉयड। कम सेविंग्स होना, कैपिटल क्रिएशन ना होना, कम इन्वेस्टमेंट होना इंडस्ट्रीज के अंदर, और स्लो इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट रेट। कम सेविंग्स है, कैपिटल क्रिएशन मतलब लोगों, अ, इंडस्ट्रीज के पास फंड्स नहीं है, इन्वेस्टमेंट नहीं हो रहा है इंडस्ट्रीज के अंदर जिससे इंडस्ट्रीज नहीं बन पा रही है, नई इंडस्ट्रीज नहीं बन पा रही है, और इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट लो होने की वजह से लोगों को काम नहीं मिल पा रहा है। तभी ये जो है वो है रीजंस ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट।
इफेक्ट्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट क्या है उसके बारे में बात कर लेते हैं। Following are the adverse effects, minus points. Unemployment जो है वो पॉवर्टी जनरेट करता है, सबसे पहला बहुत ही बड़ा माइनस पॉइंट। नौकरी ना होने की वजह से गरीब हो जाते हैं लोग। It discourages the young students and causes negligent attitude among them towards education. ये चीजों से जो यंग स्टूडेंट्स होते हैं, ठीक है, उनमें नेग्लिजेंट एटीट्यूड, एटीट्यूड आता है, नहीं पढ़ना है, पढ़ना है, क्यों पढ़ना है, हैं? और एजुकेशन के टुवर्ड्स उनका जो एटीट्यूड रहता है वो एकदम नेगेटिव हो जाता है। नेगेटिव इफेक्ट आती है दिमाग पे, सोशल और मेंटल कंडीशन है, दे बिकम डिसअपॉइंटेड साइकोलॉजिकली, दिमाग से वो डिसअपॉइंट हो जाते हैं। लंबे समय तक अगर लोग अनएम्प्लॉयड रहते हैं तो वो एंटी सोशल एक्टिविटीज या इमोरल एक्टिविटीज के पार्ट बन जाते हैं भाई, जैसे drug trafficking, illegal activities, robberies, ransom recover करना। रैंसम क्या होता है पता है? किडनैपिंग, पैसे रिकवर करना। तो ड्रग्स में लग जाते हैं, इलीगल एक्टिविटीज करते हैं, चोरियाँ करते हैं, ठीक है, और किडनैपिंग विडनैपिंग करते हैं, एक्सटॉर्शन करते हैं। It widens the gap of socio-economic inequality, which raises casteism and lower lifestyle. तो सोशियो इकोनॉमिक की जो इक्वालिटी हम मेंटेन करके चल रहे हैं वो तोड़ देती है ये चीज, ठीक है, इनइक्वालिटी हो जाती है, छोटे लोग बड़े लोग हो जाते हैं, जिसमें कास्टिज्म हो जाता है फिर, और लाइफस्टाइल कम हो जाती है। अगर प्राइस अगर प्राइस राइज हो जाए तो गरीब लोगों के लिए तो कंडीशन और खराब हो जाएगी। Thus, unemployment has proved to be deadly for individual, family as well as economy. तो ये जो अनएम्प्लॉयमेंट है वो बहुत ही भयंकर है, भले एक इंसान के लिए हो, पूरी फैमिली के लिए हो या पूरे देश के लिए हो। ओके, चलिए थोड़ा कुछ टाइम है हमारे पास, ये पॉवर्टी देख लेते हैं। Important question, what is poverty, what are characteristics of people below poverty line. भाई देखो, ऐसे कंडीशन जिसमें लोग अपनी बेसिक नीड्स फुलफिल नहीं कर पाते हैं, अनेबल हैं फुलफिल करने में उनकी नीड्स, जैसे food, clothing, education, shelter, health services, इसको पॉवर्टी बोलते हैं। पॉवर्टी एक क्वालिटेटिव कॉन्सेप्ट है जहाँ पे लोग जो हैं उनकी मिनिमम लेवल ऑफ इनकम और एक्सपेंस जरूरी होती है जानना पॉवर्टी लाइन के मुताबिक, पॉवर्टी लाइन के गिनने के लिए। लोग जो आ, कम स्पेंड कर रहे हैं, कम पैसा कमा रहे हैं, ठीक है, वो people living below poverty line में आ जाते हैं। जनरली ऐसे फीचर्स देखे जाते हैं people peeping, people living below poverty line. ये बोलना है क्यों, बीपीएल बोलेंगे, बिलो पॉवर्टी लाइन, ठीक है। बिलो पॉवर्टी लाइन जो है ऐसे इंसानों को ऐसे कैरेक्टरिस्टिक्स देखे जाएँगे।
They do not get adequate adequate meal twice a day, भाई दो दिन, एक दिन में दो बार प्रॉपर खाना नहीं मिल पा रहा है। Lack of enough space to live in, रहने के लिए प्रॉपर जगह नहीं है। They are enforced to live in slum areas, हैं, झुपड़पट्टी में रहते हैं वो। उनकी इनकम एक्सपेक्टेड इनकम से कम है, उनकी life span expected life span से कम है, उनकी जीवन जीने की जो टाइम है, समय है, वो कम है। इलिटरेट हैं जनरली ऐसे लोग हैं, पढ़े हुए नहीं होते, अनपढ़ होते हैं। उनको न्यूट्रिशियस फूड नहीं मिल पाता है तो वो डिजीज हो जाते हैं उनको। अपनी फैमिली इनकम को सेफगार्ड करने के लिए, फैमिली इनकम को ज्यादा करने के लिए उनके बच्चों को भी काम में लगा देते हैं चाइल्ड लेबर में, और चाइल्ड डेथ रेट माल न्यूट्रिशन की वजह से बढ़ जाता है। तो ऐसे लोगों को बोलते हैं बिलो पॉवर्टी लाइन के लोग। ओके, नेक्स्ट लेक्चर में नंबर 15 से हम बात करेंगे, explain poverty in India. Okay, चलिए मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। ये क्वेश्चन आंसर्स एक बार देख लीजिएगा और आगे फॉलो करते जाइएगा ये क्वेश्चन आंसर्स को, क्योंकि क्वेश्चन आंसर्स पता चलेंगे तो लिख पाएंगे। ओके, चलिए बाय बाय।